अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज सुबह सुबह जब मैं उठी तो मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा था, धूप भी थी, तो मैंने कहा थोड़ा सा बच्चों को जो है पार्क लेके जाती हूँ। मेरे घर के नज़दीक एक थोड़ा सा छोटा सा एक पार्क बना हुआ है, तो बच्चे जो थे वो एक्टिविटी करना चाह रहे थे। मैंने कहा मैं थोड़ी सी वहाँ पे वॉक कर लूँगी, बच्चे जो हैं थोड़ा सा पार्क में खेल लेंगे। तो मैं जो है आज अपने बच्चों को पार्क लेके आई हूँ।
सुबह सुबह अगर उठ के कहीं नहीं जाओ या फिर बच्चों के साथ एक्टिविटी नहीं करो तो सारा दिन बहुत सुस्त गुजरता है। तो बेहतर यही होता है कि बच्चों के साथ एक्टिविटी कर ली जाए, क्योंकि बच्चे बोर हो जाते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा सच रूटीन होती नहीं है स्कूल के अलावा, तो यहाँ पे वीकेंड पे कुछ और नहीं होता करने के लिए, तो बच्चों को एक्टिविटी करवाना भी बहुत ज़रूरी होता है।
फोर जाओ समत, जाओ, बाय,
मैंने सोचा थोड़ी बहुत मैं वॉक कर लेती हूँ। मौसम काफ़ी अच्छा था। यहाँ पे मेरे बच्चे जा रहे हैं खेलने के लिए। तो एक घंटा तकरीबन मेरे बच्चे धूप में खेलते रहे, लेकिन एक घंटे के बाद मौसम ने जो है अपने असली रंग दिखाने शुरू कर दिए थे।
चलो।
मौसम चेंज हो गया था तो फिर हम लोग घर आ गए थे। घर आई तो मैंने बहुत सारे अपने काम जो थे वो अरेंज किए हुए थे। पहले मैंने स्टार्ट लिया था किचन में अपना बोनलेस चिकन को ऑर्गेनाइज़ करने से, तो मैंने सोचा कि इसको कट करके इसको मैरिनेट करके रख देती हूँ। सबसे पहले मैंने बोनलेस चिकन के छोटे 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 टुकड़े कर लिए थे। उसके बाद मैंने जो है वो दूसरी साइड पे जो बोनलेस चिकन है उसकी छोटी छोटी स्ट्रिप्स भी बना ली थी। तो मैंने तीन स्टाइल से चिकन को कट कर लिया था। एक मैंने बनाए थे बोनलेस चिकन क्यूब्स, दूसरी साइड पे मैंने बनाई थी थोड़ी सी स्ट्रिप्स, और तीसरी साइड पे मैंने चिकन को सिर्फ थिनली कट स्लाइस में ही रखा था। यहाँ पे मेरा बोनलेस चिकन कट चुका है। इसके बाद आ गई थी दूसरे चिकन की बारी, जिसके अंदर मैंने कर दी थी इसकी छोटी छोटी चिकन फिंगर्स कह सकते हैं या चिकन स्ट्रिप्स कह सकते हैं, ताकि कुछ भी ऐसा बनाना हो तो वो मेरे काम आ जाए। तो बस फिर मैंने अपने आप को कसाई की भरपूर डिग्री दे दी थी कि मैं अब प्रोफेशनल कसाई बन चुकी हूँ, क्योंकि मैंने चिकन को बहुत अच्छे तरीके से कट कर लिया था। तो इसे देखने के बाद मेरे मुँह से भी निकल गया था, look at the level of perfection. तो यहाँ है हमारे तीन मेहमान, यानी कि तीन तरह के चिकन। एक है हमारा थिनली स्लाइस चिकन, दूसरा है हमारा बोनलेस क्यूब चिकन, तीसरा है हमारा स्ट्रिप्स। और उसके बाद जो है थिनली स्लाइस चिकन को भी मैंने दरमियान से कट कर लिया था। मैंने कहा तू भी आ जा, तुझे भी थोड़ा काट दूँ। तो बस ये है हमारा सेकंड लेवल ऑफ परफेक्शन। उसके बाद आप देखें हम मैरिनेट कैसे करते हैं। बेसिक मैरिनेशन है बिल्कुल, मैं तो बिल्कुल ही बेसिकली मैरिनेट करती हूँ इसको बहुत ही थोड़े मसालों के साथ, सिर्फ चिली सॉस, लेमन जूस, नमक, थोड़ी सी चिली पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्चें और उसके बाद गार्लिक पाउडर जो कि मुझे बहुत पसंद है। बस ये सारी चीज़ें लगाने के बाद मैं इसे मैरिनेट करके रख देती हूँ। हाँ, ज़ीरा पाउडर मैं डालना नहीं भूलती क्योंकि इससे बहुत अच्छा जायका आता है। ये बेसिक मैरिनेशन इसलिए है कि इससे अगर मुझे थोड़े से चिकन सैंडविच या कुछ भी ऐसा बनाना होता है, पास्ता वगैरह, तो उसके ये काम आ जाता है। ये ऐसा चिकन है कि जिसे हम कहते हैं जी न्यूट्रल चिकन, जो किसी भी चीज़ के साथ जा सकता है। तो इसमें इतने कोई हैवी मसाले नहीं होते, तो किसी भी चीज़ के साथ आप चाइनीज़ बना रहे हैं तब भी ये चलेगा, अगर आप फ्राइड राइस बना रहे हैं ये तब भी चलेगा। ये हर एक तरह की चीज़ के साथ ये जा सकता है। तो इसे मैं कहती हूँ रलिया मिलिया चिकन।
तो बस फिर उसके बाद मैंने एक बर्तन ले लिया था, उसके ऊपर मैंने शॉपर लगा लिया था। मेरे पास एक एल्यूमिनियम फॉइल थी, मैंने उसके ऊपर शॉपर लगा लिया था। शॉपर लगाने के बाद ये जो रलिया मिला चिकन है, यानी कि मेरा जो मैरिनेटेड चिकन है, इसके मैंने जो है ना पहले मैंने इज़्ज़त बख्शी इसको, मैंने कहा कि आहिस्ता आहिस्ता एक एक स्ट्रिप रखती हूँ ताकि सारी स्ट्रिप्स अलहदा अलहदा फ्रीज़ हों। फिर बाद में मुझे याद आया छोड़ो पर एनू की इतनी इज़्ज़त देनी। फिर मैंने सबको इकट्ठा करके एक एक जो है ना उसकी ढेर बना लिया था, यानी कि थोड़े थोड़े इसके पीसेस बना, आम अल्फाज में, यानी कि इसे पोर्शन साइज़ के मुताबिक बना लिया था। तो मैंने इनको जो है ना पोर्शन में करने के बाद इसको फ्रीज़ करने के लिए फ्रीज़र में रख दिया था, ताकि जब ये फ्रीज़ हो जाएगा तो मैं इसे ज़िप लॉक पैकेट में डाल के संभाल दूँगी। तो यहाँ ये रेस्ट इन पीस कर रहा है और कितना प्यारा लग रहा है ये रेस्ट इन पीस करते हुए। खैर हम दूसरे चिकन की तरफ जाते हैं, बैक टू आवर वर्क. तो लो जी आ गई दूसरे चिकन की बारी। यहाँ पे हमने प्लेट में बिछा ली थी शीट, आप क्लिंग रैप भी बिछा सकते हैं, शॉपर भी बिछा सकते हैं, कुछ भी। उसके ऊपर मैंने एक एक पीस जो है ना वो चिकन का वो रखना शुरू कर दिया था। उसके ऊपर दूसरी शीट रखी, उसी के ऊपर भी फिर मैं जो है बाकी पीसेस भी इसी तरह से रखती जा रही हूँ ताकि एक एक पीस जो है ना वो इसी तरह से फ्रीज़ हो जाए। मुझे जितने पीसेस चाहिए हो मैं उतने निकालूँ और फिर उसके बाद उनको, अम, कट करके कुक करूँ, या फिर इनके अगर बर्गर्स बनाने हैं तो तब भी मेरे लिए आसान होगा। तो बस फिर ऐसे ही दे मार साढ़े चार मैंने सारी प्लेट इसी तरह ऊपर नीचे पीसेस रखते हुए और शीट्स रखते हुए तैयार कर ली थी। और देखें ऐसे मेरी जो है ना चिकन वो अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज हो गया है। अब मुझे जितने पीसेस चाहिए होंगे मैं उतने ले लूँगी और उनसे फिर अपना काम कर लूँगी। लो जी ये भी हो गया जी रेस्ट इन पीस, इसको भी मैंने फ्रीज़र में डाल दिया। तो यहाँ बारी आ गई हमारे दूल्हे राजा चिकन की, यानी कि चिकन टिक्का की। तो यहाँ पे इसके अंदर मैंने डाल दिया था नमक, नमक के अंदर सुरख मिर्चें, सुरख मिर्चों के साथ ही मैंने इसके अंदर हल्दी डाल दी थी। हल्दी डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा सा ज़ीरा, ज़ीरे के साथ थोड़ा सा देगी मिर्च पाउडर, देगी मिर्च पाउडर के साथ ही मैंने इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्चें डाली थी। थोड़ी काली मिर्चें डालने के बाद मैंने इसमें लेमन डाल दिया था, थोड़ा सा लेमन जूस और अदरक लहसुन का पेस्ट। ये बहुत ही बेस-, बेसिक मैरिनेशन है। मेरा तो दिल करता है जितने मसाले हों जो भी मेरे हाथ में आए मैं सब कुछ ही तकरीबन डाल देती हूँ, क्योंकि हर दफ़ा मुझे ना डिफरेंट टेस्ट चाहिए होता है, तो जो भी मुझे पसंद आता है मैं वो डालती जाती हूँ। हाँ, मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया था, क्योंकि मुझे वाकई इसको दूल्हे राजा की तरह ज़रा बन-, सजाना था इसलिए। बस अब आप कहेंगे look at the level of perfection, wow. बस फिर इसके बाद मैंने इसको फ्रीज़ कर दिया था। फिर मैं चली गई थी अपने गैराज में। अब सैटरडे था तो मेरे जज्बे को देखते हुए आसिम ने कहा कि मैं कैसे पीछे रह सकता हूँ, तो फिर मैं भी कुछ काम कर लेता हूँ। तो उन्होंने आज गैराज साफ़ करना शुरू कर दिया था। तो बस फिर गैराज की स्टोरी तो बहुत लंबी है। गैराज हमने बाहर सामान निकाल के धोया और उसके बाद सामान सारा अंदर लाया। तो फिर जब मैं वापस आई तो हम बहुत थक चुके थे, हमें जल्दी जल्दी कुछ बनाना था। तो मैं बना रही थी आज ChickenPulao, जिसके लिए मेरा चिकन बिल्कुल ओपन नहीं था, फ्रीज़ हुआ हुआ था। लेकिन आसिम ने कहा कि आज मुझे ChickenPulao खाना है, तो फिर मैंने कहा जी कुकर में बनाती हूँ। इस कुकर की एक बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है। ये कुकर आया जी मेरे भाई की तरफ से मुझे gift, और मुझे ये अपनी दिल से बड़ा ही ज़्यादा प्यारा है। इस कुकर से मुझे बड़ा प्यार है क्योंकि ये, अ, कढ़ाई कुकर है। इसका मुझे बड़ा शौक़ था कि मेरे पास ना ये वाला कुकर होना चाहिए, ये बहुत अच्छा कुकर है।
तो मैंने कहा बस अब इसी में मैं खाना बनाऊंगी। मैं आज पहली बार इसमें खाना बना रही हूँ। मैंने इसका नाम भी रख दिया, मैंने इसका नाम रख दिया प्यारा। तो प्यारे में मैंने जो है ना वो ऑयल डाल लिया था, उसके अंदर मैंने सारी चीज़ें डाल दी थी, प्याज भी डाल दिया था, अपना फ्रोज़न चिकन भी डाल दिया था, सारे मसाले भी डाल दिए थे, टमाटर भी डाल दिए थे, हरी मिर्चें भी डाल दी थी। मैं आज बुखारी टाइप के राइस बना रही थी, तो मैंने सारा कुछ डाल के हाफ़ कप इसमें ऑयल पानी डाल दिया था और उसके बाद मैंने इसको बंद कर दिया था। मैंने कुछ ज़्यादा इसके अंदर मसाले नहीं डाले थे, सिर्फ गर्म मसाले थे और जो बाकी चीज़ें होती हैं वो सारी डालने के बाद मैंने इसको बंद कर दिया था। उसके बाद मैं गैराज का काम करने लग गई थी। जब चावल, जब कुकर में मसाला गल गया था, उसको भूनने के बाद मैंने चावल डाल दिए थे। यहाँ पे मैंने फटाफट सलाद बना ली थी। उसके बाद मैंने कहा जी अब इसके साथ कुछ और भी होना चाहिए, तो फिर मैंने इसके साथ शामी कबाब फ्राई करने शुरू कर दिए थे। आज खाना बनाने के लिए मुझे काफ़ी कम टाइम मिला था, मुझे खाना बनाना था सिर्फ थर्टी मिनट्स के अंदर, इसीलिए मैंने कभी कुकर में राइस नहीं बनाए। लेकिन एक तो ये कुकर मुझे पसंद बहुत ज़्यादा है, तो दूसरा ये कि जो है मेरा gift था, तो मैं आपको दिखाना भी चाहती थी, मैं सबके साथ शेयर करना चाहती थी कि जो gift होता है उसकी अपनी खुशी होती है। और ये इसी कुकर का लिड है जो इसके साथ आया है, ये इसका लिड भी है, इसके ऊपर कुकर का भी ढक्कन है। तो यकीन करें थर्टी मिनट के अंदर मेरा पुलाव भी रेडी हो गया था। और जो है मैंने साथ में अपने हस्बैंड के लिए शामी कबाब भी फ्राई कर लिए थे, मैंने अपनी सैलड भी बना ली थी। तो बस फिर थोड़ा सा मैंने एक सिंपल सा आज अपना मेन्यू रखा था, खाना बना लिया था, बच्चे भी घर पे ही थे, तो हम लोगों ने नीचे बस दस्तरखान बिछा लिया था। मैंने कहा आज बैठ के आराम सुकून से खाना खाएंगे। देख तो बस फिर देखें कितने ज़बरदस्त और मज़े के चावल बने हैं मेरे, बहुत ही गर्मा गर्म और मज़ेदार किस्म के मेरे राइस तैयार हो गए थे। और बस फिर उसके बाद मैंने खाना सर्व कर दिया था। तो आज मैंने खाना सर्व किया और बड़ा ही मज़ा आया ये खाना खा के। फटाफट मेरा खाना बन गया था। आपको मैं आइंदा भी इस कुकर में खाना पकाती हुई नज़र आऊँगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और अभी आप देखें जी मेरा इसके साथ इतना प्यार है कि मैंने सारे बर्तन जो है ना वो डिश वॉशर में धोए हैं, लेकिन इससे मैंने कहा कि नहीं, इसका तो मैं जो है ना ख़ुद धोऊंगी और इसको मैं अच्छी तरह मांजूंगी कि इसके ऊपर बिल्कुल भी कोई स्क्रैच ना आए, बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको वॉश करूँगी। तो मैंने की एक स्ट्रेटजी, मैंने कहा सबसे पहले मैं तवे को धो लेती हूँ, कि असल में ये था कि सारे फालतू बर्तन मैं पहले धो लेती हूँ, कुकर के साथ मैं दिल लगी बाद में कर लूँगी। तो फिर मैंने अपने प्यारे को जो है ना बाद में धो लिया, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, मैंने फ़िलहाल इसका नाम प्यारा रख दिया, मुझे इसका ना कोई नाम नहीं समझ आ रहा था। जो चीज़ें मुझे पसंद है ना मैंने सबके नाम रखे हुए हैं किचन में, तो मैं दिल से जो है ना उनका कोई नाम रख लेती हूँ। तो अभी मुझे इसका कोई नाम नहीं समझ आ रहा था, आप लोगों में से किसी को कोई अच्छा नाम पता हो तो प्लीज़ मुझे सजेस्ट कर दें। वैसे ही मुझे बहुत पसंद है, मैं आपको इतनी बार ये यूज़ करती हुई नज़र आऊँगी कि आप लोग मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा ही कुकर आप लोगों को भी चाहिए होगा फिर। तो यहाँ पे कर लिया था मैंने अपना सिंक भी साफ़ और उसके बाद मैंने किचन भी साफ़ कर लिया था क्योंकि मुझे बुरा और गंदा सिंक बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। और मेरा स्पंज कितनी अच्छी तरह मेरे ऊपर मुस्कुरा रहा है। जब भी मैं अच्छा अच्छा जब किचन साफ़ करती हूँ ना, इतना तो मुझे कोई भी दाद नहीं देता जितना मेरा स्पंज मुझे दाद देता है। इतना तो मेरी अम्मी ने भी मेरी कभी तारीफ़ें नहीं की कि तुमने बहुत अच्छा आज किचन साफ़ किया, जितना मेरा स्पंज खुश होता है मेरे ऊपर। खैर इसने मुझे काफ़ी दाद दी। उसके बाद मैंने कहा चलो जी बेंच टॉप साफ़ करते हैं। बेंच टॉप साफ़ करने के लिए पहले से ऑलरेडी वैसे ये साफ़ ही थे, मैंने इसके ऊपर बस अपना जो है वो माइक्रोफाइबर क्लोथ से इसको साफ़ कर लिया था। ये लास्ट नाइट की क्लीनिंग रूटीन है। इसमें जो है ना मैं लास्ट पे क्या करती हूँ कि अपना एक बेबी वाइप या कोई भी क्लीनिंग वाइप है उसको लेके एक बार बेंच टॉप्स पे मार देती हूँ। इससे क्या होता है कि जितने भी निशान होते हैं ना वो उतर जाते हैं और दूसरा जो है ना एंटीबैक्टीरियल भी होता है, तो इससे किचन बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। तो ये थी मेरी आज की रूटीन। आई होप आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आया हो तो please don't forget to subscribe, like, share and comment. Thank you so much for watching.